सिनिमा जगत के मशूर अभिनेता मनोज कुमार ने बताया कि जब लगातार विफलताओं से हताश होकर अमिताब बचन मुंबई छोड़कर अपने माबाप के पास दिल्ली वापस जा रहे थे तब उन्होंने अमिताब को रोका और अपनी फिल्म रोटी कपड़ा और मकान में मौका दिया मनोज कुमार कहते हैं जब लोग अमिताब को नाकाम्याबी की वज़े से ताने दे रहे थे तब भी मुझे उन पर पूरा भरोसा था कि वो एक दिन बहुत बड़े स्टार बनेंगे मनोज कुमार ने इस फिल्म का निर्देशन भी किया था मनोज कुमार ने बताया कि उनकी फिल्म पूरब और पस्चिम में काम करने के लिए दिलिप कुमार ने अपनी पत्नी सायराबानो को मनाया इसके बाद उन्होंने दिलिप कुमार को अपनी फिल्म क्रान्ती में कास्ट किया मनोज कुमार ने राजकपूर की बेहर चर्चित फिल्म मेरा नाम जोकर में काम किया था मनोज कुमार कहते हैं जब मेरे करीबी दोस्तों जैसे राजकपूर, देवानन्द और प्रान की फिल्में टीवी पर आती है तो मैं चैनल बदल देता हूँ क्योंकि उनका लाकारों की यादे मुझे रुला देती है अभीनेता शारुख खान से मनोज कुमार उस वक्त नाराज हुए थे जब शारुख ने अपनी फिल्म ओम शांती ओम के एक सीन में मनोज कुमार की नकल वाला एक सीन रखा था हालाकि बाद में शारुक ने दावा किया था कि उन्होंने मनोज कुमार से माफी मांग ली थे